इसी में शुरू कर लेते हैं badi khabar का। Panchkula से badi khabar, नकली शराब का जखीरा बरामद किया गया है। लोगों के साथ हो रहा खिलवाड़, सरकार को लगाया जा रहा था लाखों का चूना। क्राइम ब्रांच ने सेक्टर 26 से पकड़ा आरोपी को। तो आपको बता दें कि आरोपी को पकड़ लिया गया है। लगातार तफ्तीश जो है पुलिस की तरफ से वो भी जारी है। आरोपी से पूछताछ का सिलसिला भी लगातार जारी है। तो यहाँ पर क्राइम ब्रांच ने सेक्टर 26 में कार्रवाई को अंजाम देते हुए आरोपी को पकड़ लिया है। सरकार को यहाँ पर लाखों का चूना लगाया जा रहा था और जिस तरीके से मामला सामने आया है, जनता के स्वास्थ्य के साथ भी खिलवाड़ साफ तौर पर किया जा रहा था। तो Panchkula का पूरा मामला, जहां पर नकली शराब का जखीरा जो है वो बरामद किया गया है। लोगों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और ऐसे में मुखबिर की सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया। सरकार ने यहाँ पर लाखों का चूना जो है सरकार को लगाया जा रहा था। क्राइम ब्रांच ने सेक्टर 26 से आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है। लगातार अब आरोपी से पूछताछ जारी है। कहां कहां तार जुड़े हुए इसको लेकर भी कई जानकारी जो है पूछताछ में सामने आ सकती है। तो Panchkula की यह खबर, जहां पर नकली शराब का बड़ा जखीरा बरामद हुआ है और ऐसे में पुलिस को यहां पर बड़ी सफलता हाथ लगी है क्योंकि आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और पूछताछ का सिलसिला जारी है। सरकार को यहां पर लाखों का चूना लगाया जा रहा था और जिस तरीके से मामला सामने आया है, अब लगातार प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है।